तो यह मैं लेक्चर सीज इस्टार्ट कर रहा हूं एंशेंट इंडिया की इसमें हम इनिशली बेसिक्स डिसकस करेंगे उसके बाद आइडिया है कि हम एडवांस लेवल पे मूफ करें तो यह बिगिनर्स के लिए काफी इंपोर्टेंट है और जो सीनियर प्लेयर्स हैं उनके बेसिक्स क्लियर करने हैं तो इसमें प्रेलिम्स और मेंस दोनों कवर करने की कोशिश रहे ही यूपी एसी के लेवल की राइट तो हम शुरू करते हैं इंशेंट इंडिया की स्रीज तो अगर हम टाइम पीरियड देखें हरपा सिविलाइजेशन का तो वह पैलियोलेथिक और नियोलेथिक के बाद आता है मतलब कि स्टोन एज के बाद जो हिस्ट्री शुरू होती है उसमें हरपा को माना जाता है और यह चालकोलेथिक पीरियड जो कॉपर से रिलेट पीरियड था उससे पहले माना जाता है लेकिन उससे फार डवलप्ट है यह और हरपा फेस की जब हम बात करते हैं तो हम हमेशा मैचूर हरपा फेस की बात करते हैं इससे पहले भी हरपा फेस था जो बेगिनर अरली हरपा फेस माना जाता है और इसके बाद भी था जो लेट हरपा फेस माना जाता है लेकिन जो करेक्टरिस्टिक्स हैं जिसमें अर्बनाइजेशन हमें दिखता है वो मैचूर हरपपा फेस है और डिफरेंट हिस्टोरियंस ने डिफरेंट पीरियड दिया है NCRT में जो पीरियड मैंशन है वो है 2550 से लेके 1900 BC लग तो जॉन मार्शल थे चिनों ने फर्स्ट हरपपा सिविलाइजेशन को डिस्कवर किया था और इसको हरपपा सिविलाइजेशन इसलिए कहा जाता है क्योंकि हरपपा पैला सिटी था जो डिस्कवर हुआ और जनरली सिविलाइजेशन उनके नाम पर ही बेजड होती है जहां पैला सिटी डिस्कवर होता है वरना इसे जनर्रली इंडस वैली सिविलाइजेशन भी कहते हैं क्योंकि इंडस जो रिवर है और उसकी जो फाइव टिप्यूट्रीज हैं उसके आसपास ही हरपा सिविलाइजेशन और इस जो सिटी है यह पाए गए हैं अगर हम जोग्राफी देखें कि हरपा सिविलाइजेशन की कहा से कहा तक थी तो इसी टाइम पर मेसोपोटामिया सिविलाइजेशन भी हुआ करती थी और एजिप्ट में भी सिविलाइजेशन हुआ करती थी तो माना जाता है कि एजिप्ट और मेसोपोटामिया को अगर हम सम करतें तो उसका 12 टाइम्स बारा गुना जादा बड़ा था हरपा सिबिलाइजेशन तो अगर हम अगर आप East to West देखेंगे तो आप स्टार्ट अगर करें North West India सबकॉंटिनेंट जो पाकिस्तान था देखा गया एजा। तो सबसे ऊपर यह हरपा सिटी था वहар हुआ था यह देखा गया था आपा हो यह कहा जाता है क्योंकि सबसे पहले रपा सिटी था। वह दिस्कवर हुआ था अगर हम नौर्थ से साउथ जाएं तो सबसे उपर यह जम्मू में जम्मू के आसपास मिला था वहाँ पे अखनूर नाम की साइट है जो मिली थी मंदा और अखनूर वहां से लेके साउथ नर्मदा एस्चुरी तक हरपा सिविलाइजेशन है ठीक है तो बलुचिस्तान से ले पाकिस्तान में इस नाम की तो मूवी भी आ चुकी है जानूदारो वह भी पाकिस्तान में लोथल गुज्रात में काली बंगन राजिस्तान में बनावली हर्याना राकी गड़ी जो वन अव उप्सी एक प्रैसिफ एंड मिला तो यह आप जगे याद कर ले ना क्योंकि कभी कभी प्रेदिस पे पूछ लेते हैं कि ये साइट कहा पर है तो जैसे मैंने आपको बताया था कि हरपा civilization जो है वो एक अर्बन civilization है मतलब अर्बन का क्या मतलब है कि secondary और tertiary activities जादा होती थी हाँ पर agriculture based economy नहीं थी ठीक है agriculture तो देखिए हमेशा चाहिए होता है लेकिन अगर किसी economy में secondary और tertiary activities भी जादा हो रही है तो उसको urban माल जाता है जैसे हमाहा दिल्ली है तो यहां पर दिल्ली मुंबई है चिन्नाई बैंगलोर है तो यहां पर आप देखेंगे कि business चल रहा है trade and commerce चल रही है तो इसलिए इन्हें cities माल जाता है ठीक है तो अगर हम town planning देखें हरपा civilization की तो mainly हर एक town को दो parts में divide किया जा सकता है एक citadel हुआ करता था जहां ruling class रहा करती थी और एक lower town था जहां यहां पर common people रहा करते थी जैसे अभी भी होता है कि जो main जगा होती है वहां पर let's say south Delhi है जैसे वहां पर president prime minister है और दूसरी जगा है जहां पर common people रहते हैं तो ऐसे ही decide ऐसे ही यहां पर भी था road जो थी वह well maintained थी और city जो था वह blocks में divided था chess board system आप कह सकते है वहां पर ठीक है rectangular houses हुआ करते थे साथ साथ city में एक और चीज पाई गई है कि great bath great bath जहां पर water हुआ करता था और वहां पर शायद वह ritual के लिए use हुआ करता था देखिए हरपा civilization की जो script है वह अभी तक deciphered नहीं हुए तो काफी चीज़े जो historians ने निकाली है वह deduction करके निकाली है using the archaeological data ठीक है तो हम हमेशा may be लगाते हैं might be जब भी हम हरपा civilization के बारे में discuss करते हैं तो आपर great bath था ग्रेनरी थी जहां पर store किया जाता था तो मैंने जैसे आपको बताया urban cities में agriculture तो साधा होता नहीं तो agriculture यह कहीं और से लाते थे मतलब cranes, rice, barley, barley ठीक है और वो cities में store करके रखते थे drainage system था वहाँ उस टाइम पर बहुत अच्छा था बाथरूम थे हर घर में और manholes भी थे यहां ठीक है agriculture कैसा था तो अभी आप अगर देखेंगे कि नौर्ट वेस्ट इंडिया कैसा है तो काफी infertile plane हो गया है इतना इस टाइम पर वहां पर fertile plane नहीं है लेकिन ancient time में वहां fertile plane थी काफी floods वहां annually आया करते थे नालाज बनाया करते थे dam से dam को use करके जिससे पानी store किया जा सके और villages जो थे वो food grains supply करते थे टाउंस को और weed, barley, rice, peas, rice और cotton की भी evidence मिले है हरपा civilization थे एक और चीज यहां पर understand करने की कोशिश करिए कि हरपा civilization काफी जादा बड़ी थी मतब size में तो different locations पर different different चीज़े पाई गई है जैसे आप देखे तो गुजरात में rice जादा है ठीक है coastal areas में marine जो fishes वगेरा हैं उनका consumption जादा हुआ करता था एसी अगर आप हरपा चले जाए तो वापर wheat बारले वगेरा जादा हुआ करता था ठीक है wheat तो कम लेकिन बारले आप mainly देखिए वह जादा हुआ करता था ठीक है तो different locations पर different different चीज़े हैं उस time में agriculture था साथ साथ domestication of animals भी किया जाता था बहुत large scale पर तो ऑक्संस, buffaloes, goat, sheep, pigs ठीक है dogs को जो था वह पैट की तरह रखा जाता था horse जो है वह generally absent है horse जो है वह audience लाएंगे एक evidence मिला है सुर्क को ताड़ा से horse का लेकिन आप इसे जादा ये मतमानिये कि horse वहाँ पर present था horse generally आप ये assume करके रखे कि वहाँ present नहीं था इस साल पेलिंज में कोशन भी आया था कि क्या horse था वहाँ पर या नहीं था तो I think UPSC का अंसर उसमें होना चाहिए कि horse नहीं था ठीक है elephant और rhinoceros वहाँ पर उस टेंटे काफी साथ था technology क्या थी तो देखी इसे bronze age कहा जाता है copper और tin से मिलता है copper कहां से लाते थे वह copper देगी खेत्री माइंज है राजिस्थान में वहां से copper लाया करते थे tin जो था वह अफगानिस्थान से लाया करते थे और images बनाया करते थे utensils, weapons बनाया करते थे even boards भी वहां बनते थे boards से वह trade क्या करते थे with other civilizations, Mesopotamia जैसे seal भी काफी popular थे उस टेंट थे और उन्हें jewelry वगेरा का भी काफी shock था silver, gold, precious stones जो है वह काफी बनाया जाते थे तो trade के भी काफी evidence मिले हैं इसी की वज़े से harpa civilization इतना develop था अगर आप उस समझना चाहे कि इतना develop कैसे था क्योंकि trade surplus हुआ करता था इनके पास जैसे अभी India का है trade deficit है तो India थोड़ा loose कर रहा है पैसा लेकिन उस time में जब harpa civilization था तो India गेन कर रहा था गेन ऐसे कर रहा था कि gold लिया करता था और कुछ और supply करता था मतलब आप समझ दीजे कि exports were greater than imports ठीक है तो evidence of trade था उस time पे जो कैसे आप देखेंगे ये trade था भी या नहीं था इसके लिए proof क्या है from various villages seals भी है different different जगाहों पर मिली है script भी weights भी regulated थे उस time पे trade कैसे किया जाता था तो देखें monetization उस time पे नहीं था coins अगर आप से कोई पूछे कि coins थे या नहीं थे harpa time में तो नहीं थे barter system था ships से trade किया जाता था wheel और cart से trade किया जाता तो internal trade अगर आप देखें हरपा civilization के अंदर ही तो wheel और cart जो था below cart वगेरा use करते थे लेकिन अगर किसी दूसरी civilization से trade करना है तो generally ships जो बनाते थे उससे trade किया पते थे तो trading colony इन्होंने Afghanistan में भी setup करी थी जिससे इनका Central Asia से trade हो सके तो सौरकुता ही एक जगे है ठीक है वहाँ पर शौर्टू गई तो वहाँ पर Afghanistan में तो middle में पढ़ता है हरपा और Central Asia के तो वाया शौर्टू गई यह trade किया करते थे और भी इन्होंने trading colony set up करी थी और हरपा seals मैसोपोटामिया में मैसोपोटामिया की books में मेलुवा नाम से mention किया जाता था इंडिस वैली civilization को और अगर पूछा जाए कि इंपोर्ट क्या किया गया अरत थे तो इंपोर्ट जाते तर गोल्ड, कॉपर, टिन, precious stones किया करते थे और एक्सपोर्ट में agriculture products wheat, barley, peas, oil, seeds political organization अब देखिए political organization के बारे में जादा तो कहा नहीं जा सकता क्यों नहीं कहा जा सकता क्यों कि स्क्रिप्ट जो है लेकिन आप एक चीज़ समझे कि uniformity थी खड़पा civilization में तो uniformity तभी हो सकती है जब कोई central authority उसे manage कर रही हो देखिए temples और religious structure का तो जादा presence में ली नहीं है except great path ठीक है और ऐसा लगता है कि जादा तर यह merchant class थे जो secondary और tertiary activities में जादा involved थे और weapon का hardly any weapon में लें है वापे तो इससे पता चलता है कि यह peace loving लोग थे और इसका main focus था कि trade करो पैसे कमाओ enjoy करो life ऐसा लगता है archaeological evidences से religious practices अगर हम देखे तो यह काफी important है तो आप मदर goddess मिली है मोहिन जोदारों में ठीक है अर्थ को fertility goddess की तरह टीट किया जाता एक seal भी मिली है जिसमें male deity बैठा है उसमें three horn head पहना है और योगी position में बैठा है और अगर आप देखें तो वह surrounded by elephant, tiger, rhinoceros, buffalo इस चारो animals के आप नाम याद कर लीजिए ठीक है बफैलो उस ताइम में जादा मतलब prevalent था और horse नहीं है यापर कहीं गलती से options में न काफी बार horse दिया होता है तो उसको मत आप टिक करना क्योंकि मैंने आपको पहले ही बता दिया है कि horse तो इस टाइम में हुआ ही नहीं करता था feet के पास पे दो deer भी है यह जो male DT है और तो इससे identify किया गया है पशुपती महादेश से ठीक है उस टाइम पे phallus worship भी किया जाती जी और religious practice में ही यह continuation है कि nature worship बहुत किया करते थे tree की worship किया करते थे one horn unicorn मिलाए humped bull amulets goats और evils में इनका शायद विश्वास था इसलिए ही amulets पें थे burial practices भी काफी जादा different different आपको मिलेंगी complete burial है, port burial है coffin को भी use किया गया है तो different ways में किया करते थे different होने का reason simple यह है different तरीके से उनको बरी किया जाता था जैसे आप Kalimankar में अगर evidence देखेंगे तो आपको fire के भी evidence में fire alatar script script मैंने आपको जैसे अभी पहले ही बता दिया है कि script अभी तक deciphered नहीं की गई है pictographical script है इसलिए इसको decipher करना थोगा तो pictography है तो इनमें 200 से लिए 400 तक pictographs है और जो हर एक letter है कोई sound या idea object को बताता है और Mesopotamia script उससे different है Mesopotamia में 900 के करीब pictographs है तो अगर कभी question आए कि were people of Mesopotamia and Harappa civilization same तो आपको इसको no tick क्योंकि अलग-अलग लोग थे इनकी script भी अलग थी काफी कुछ रहने का तरीका भी अलग था bronze जो था वो Mesopotamia में जादा था Harappa में थोड़ा कम था bronze ठीक है other important points weight or measure weight वो 16 के multiple में थे 16, 32, 48 pottery जो थी general design of tree and circle था red wear pottery थी तो आप इसको याद रखना थी painted grey wear थीक है वो जो Vedic time में मिली थी तो वो सब pottery के अलग-अलग pottery अलग-अलग ages में में मिली है Harappa civilization से जो contemporary pottery is red wear pottery seals जो थी वो बहुत important है animals की मिली है और seals में high skill use करते थे high class use करते थे एक image भी मिली है dancing girl की महिंजोदार हो थे bronze image हो और उसने खाली necklace पैना हुआ terracotta भी बनाया करते थे उस time पे animals, humans और इसा लगता है यह जादा great skill से नहीं मनाते थे जैसे seals को बनाया करते थे तो शायद यह common people के लिए ही बनाया जाता थे तो जो clothes थे वो normal clothes पैना करते थे upper and lower clothes both man and woman jewelry पैना करती थी women cosmetics भी मिले हैं चानुदारों से lipstick भी मिली है cosmopolitan culture था उस time children's के toy भी मिली है fishing, hunting, bull fighting में भी अपना time spent के करते थे life को enjoy किया करते थे अब यह decline भी कैसे हुआ decline कैसे हुआ इस पर भी काफी controversy different stories, different perspective दिया कि decline कैसे हुआ हर civilization का आप देखोगे Mughal, Mughal का, Ashok मौरे एंपायर का या Gupta एंपायर का different historians different reasons थे ऐसा ही हड़कपा के time ने हुआ कुछ historians ने कहा है कि यह पारिश कम होगई rain decrease होगई rain decrease होगई तो agriculture में कमी आ गए जब agriculture में कमी आ गए तो urban जो लोग है उनको खाना नहीं मिल रहा था जब उनको खाना नहीं मिलेगा तो secondary tertiary activities में involved नहीं हो सकते आप हमेशा है रखिए कि जब भी urbanization होगा तो उसका reason होगा कि agriculture surplus है अगर agriculture surplus नहीं होगा तो आपका urbanization नहीं हो सकता जैसे आप इंडिया कभी देख लीजा गर green revolution नहीं हुआ होता इंडिया में इतना urbanization नहीं हो पाता right तो पहला reason यह बता गया दूसरा reason यह बता गया कि fertile plane जो थी salinity वहाँ पे काफी बढ़ गए salinity इसलिए बढ़ गए क्योंकि repetitive floods आए तो आपने जोग्राफिय में पढ़ा होगा repetitive floods आते रहें salinity बढ़ जाती है क्योंकि पानी absorb हो जाता है evaporate हो जाता है और salts होते है वह नीचे रह जाते है third reason यह बताए गया कि earthquake आए earthquake ने काफी rivers की flow change कर दिया काफी बंद भी हो गए एक और point कहा गया है कि Ardians ने destroy कर आए Ardians जैसे आपको पताए कि उनका origin जो है थोड़ा इसके बाद आया है लेकिन इस theory को completely discard कर दिया गया है यह Mortimer Wheeler थे उन्होंने theory दीती तो इसको पूरा discard कर दिया गया है इसको इसलिए discard कर दिया गया है क्योंकि at most 1750 के बाद mature harpa face हमें नहीं लिखता और Ardians 1500 के पहलिन नहीं आये लिए उनका कोई trace नहीं मिलता तो यह theory को completely discard कर दिया है तो ऐसा लगता है कि different places पे different factors ने act करा क्योंकि हड़पा civilization में आपको पहली बता गया हूँ कि जम्मू से लेके यह नर्मदा तक है और वहाँ भलूचेस्तान से लेके मेरत तक है कर नहीं tough हो गया उस plane में तो फिर हरपा civilization इसकी विज़े decline होने लगया तो यह हम यह lecture यहाँ पर खटम करते है basics of हरपा civilization का आप मुझे feedback देना कि आपको यह lecture कैसा लगा और आप कैसा और changes चाहते है Okay friends That's all, thank you आप